हेलो एवरिवन, कुरलेज किचन में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ अम्रता, आज मैं बनाने जा रही हूँ गोबी मंचुरी, यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा कटोरी पत्ता गोबी, इसे मैंने इस तरह से काट लिया है बारिक बारिक, और चार बड़ा चमज मैदा तिन चमज कॉन फ्लावर, और यहाँ पर मैंने फुड कलर यूज करने वाली हूँ, यहाँ पर मैंने मीक्सिंग बॉल लिया है, इसमें ये बड़ा कटोरी पत्ता को भी डाल दिया मैंने, अब मैं इसमें डालूंगी कॉन फ्लावर, मैदा, सौधन सार नमाक, एक चुटकी जितना कलर, फूड कलर यूज क्या है, अब है इसे हम सब मिक्स कर लेंगे अच्छे से, इसका हमें अच्छे से आटा गुंद कर ले लिना है, देखिये, अब मेरा आटा रेड़ी है, इसमें में औरेंज कलर का यूज क्या था फूड कलर, इ इसलिए इसका कलर आइसा है, अगर आपके पास औरेंज कलर का फूड कलर नहीं है, तो आप उसे स्किप कर सकते हो, अब मैं इसके चोटे-चोटे बॉल्स बनाऊंगी, देखिये, अब मैंने बॉल्स रेडी कर लिया है, अब मैं इसे डी फ्राइब करूंगी, तेल गरम हो चुका है अब एक एक करके हम सभी बॉल इसमें डाल देंगे या फिर आप डारेक्ली ऐसे भी डाल सकते हैं यहां पर हम धीमी आज में पकाएंगे देखिए अब मैं इसे निकाल दूंगी इसे मैंने निकाल दिया है अब हम इसे फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए मैंने यहां लिया है पत्ता वो भी स्प्रिंग अणियन टमैटोस शिमला मिर्ची अध्रक लसिन का पेस्ट हरी मिर्ची एक चमस सोया सॉस एक चमस रेट चिली सॉस और दो बड़े चमस टमैटो सॉस अब मैंने यहां पर एक कडाई ली है इसमें एक अध्रक लसिन का पेस्ट पक्ताव होगी अगों इसे अच्छी से मिलालेंगे शिमला मिर्च लंपे कटेल बेटो मैटोस नमख थोड़ा सल डाला है यहां के नमख अब हम इसे पकाने के लिए दो मिल छोड़ देंगे सबजी अपक चुकी है अब हम इसमें डालेंगे सास परेट चिली सास सोया सास और टोमेटो सास अब हम इसे मिलालेंगे यहां पर एक चमच कौन प्लॉर लेना है इसे में थोड़ा सा पाने डालके इसका मिश्रन त्यार करेंगे इस तरह से अब यह हमें ग्रेवी में डाल देना है अब यह इसमें में डाल दूंगी इसे अच्छे से मिलालोंगे यहां पर मुझे मिश्रन थोड़ी सी काड़ी लग रही है इसलिए में यहां पर आदा कप जितना पाने डालूंगी अब में यहां पर मंचुरेन बॉल्स डाल दूंगी बिला देंगे इसे अच्छे से करता है इसके उपर आदा अब हमारा तैयार हो गया है मैं इसे प्लेट में निकाल दूंगी निकाल दिया है मेरे प्लेट में अब में इसे गार्निशिन के लिए पताब हो भी और स्प्रिंग अनियन डाल दूंगी अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद